तो भाई आज की इस वीडियो में हम लोग एक ऐसी skill के बारें बात करने वाले हैं जो कि एक pro player को एक noob player से अलग बनाती है और भाई इस skill का नाम है spotting skill क्योंकि भाई भले ही एक noob बंदा हो ये pro बंदा अगर उसको enemy की location पता रहेगी तो भाई सबसे पहले तो मैं आपको ये बता देता हूँ कि spotting का मतलब क्या होता है तो भाई spotting का मतलब होता है कि आप enemy की location पता लगा ले रहे हो कि enemy exactly है कहाँ पे अब आप enemy को visually अपनी आखों से भी spot कर सकते हो और आप अपने sound sense के through भी enemy को spot कर सकते हो और आप अपने experience के through भी थोड़ा idea लगा सकते हो कि बंदा कहाँ पे है तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि आप visually enemies को easily कैसे spot कर सकते हो तो भाई सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि आपको graphic settings कैसी रखनी है तो भाई सबसे पहले आपको जो graphics दिख रहे हैं उनको आपको smooth पर रखना है हमीशा और आपको frame rates हैं आपको इनको रखना है हमीशा maximum guys मेरे phone में extreme तक support करता है तो इसलिए मैं extreme पर खेलता हूँ आपके phone में जितना support करता है आप उतने में खेलना अब guys frame rate के बाद आजाता है style और guys इसमें ना बंदों को बहुत ज़्यादा confusion होती है अब आपको किस style पर हेलना है ये depend करता है आपके phone के display पे क्योंकि हर phone का display अलग होता है और जहां तक कि मैंने personally experience किया है colorful पर सबसे best चलता है जादा तर फोन में तो आप लोग colorful पर करके खेल सकते हो बाकि अगर आपके phone में colorful पर अच्छा नहीं चलता है तो आप लोग classic कर लेना पर realistic, soft और movie तो बिलकुल भी मत करना है ये सबसे बेकार है अब guys इसके बाद आचाता है anti-analyzing और guys अगर आपके पास low end device है आपके device lag होता है तो आपको इसको हमेशा close पर करना है और अगर आपके पास अच्छा कासा device है और lag नहीं होता ताब आप इसको 2x या 4x पर कर सकते हो अब guys इसके बाद आजाती है brightness और भाई ये बहुत जादा important है भाई आप इसको हमेशा full करके खेलना इससे क्या होगे कि आपके गेम के colors है वो बहुत जादा bright होंगे जिसकी वज़े से आप enemies को easily spot कर पाओगे और auto adjust graphics को हमेशा disable लगना अब भी guys मैं आपको graphic settings तो बता दी है अब मैं आपको कुछ tips देने वाला हूँ जिससे कि आप enemies को easily spot कर पाओगे तो भाई जैसे कि आप लोग देख सकते हो मैं नीचे से ना उपर वाले floor पर बिल्कुल भी नहीं देख सकता पर जैसे ही मैं गाड़ी में बैटूंगा मैं उपर वाले floor के बंदों को आराम से spot कर पाओँगा तो भाई गाड़ी से ना आप लोग बहुत ही आराम से बंदों को spot कर सकते हो और गैस मानलो की सामने घास में बंदे कैम्प कर रहे हैं तो आप लोग अपनी गाड़ी के उपर smoke करके भाई गाड़ी के अंदर get in करके भिना एनिमीज की location आराम से देख सकते हो कि बंदे कहा कहा लेटे हुए हैं और भाई इस वाली trick को बहुत सारे competitive players last zone में use करते हैं एनिमीज की location देखने के लिए तो भाई अब हम चलते हैं हमारी tip number 2 पे तो भाई गेम में जितने भी resource packs होगे रहा होते हैं तो भाई हमें हमेशे download करके रखने चाहिए अब इस तुम लोगों को लग रहा हुआ कि हमारे resource pack से हमारे spotting का क्या लेना देना है तो भाई देखो अगर हम लोग resource pack वगरे download नहीं करते हैं तो हमें enemies की dresses नहीं दिखती हैं और भाई enemies की dress होती है वो हमें बहुत जादा help करती है enemies को spot करने में अगर enemy घास में लेटा हुआ है तो चलो अब मैं तुम्हें ये चीज़ example के साथ समझा देता हूँ तो भाई अभी तुम लोग देख सकते हो मेरे सामने बंदा है और उसने dress नहीं पहनी हुए है और जब वो घास में लेट जा रहे हैं तो भाई मुझे बिल्कुल भी spot नहीं हो रहा है और वही बंदा जब कपड़े पहनने के बाद घास में लेट रहा है और जिनके पास बहुत जादा internet है और बहुत जादा space है मैं तुम लोगों को यही recommend करूँगा कि तुम लोग सारे resource packs डाउनलोड रखा करो इससे आप लोगों को na spotting में बहुत जादा help होने वाली है तो भाई अपना third point आ जाता है pixel spotting तो भाई बहुत सारे बंदे के अगरते है न जब तक उनको पूरा बंदा spot नहीं होता वो लोग firing नहीं करते हैं बंदे पर भाई देखो अगर तुम्हें बंदे का एक छोटा सा पाट भी दिख रहे है न तो मैं बंदा हलका सा भी spot हो रहा है न भाई सीधा fire करो बंदे पर अगर बंदा knock नहीं होगा तो at least बंदा damage हो जाएगा तो भाई मैंने आपको यह तो बता दिया है कि आप enemy को visually कैसे spot कर सकते हो अब मैं आपको यह बता देता हूं कि sound sense कितना जादा important होता है enemy को spot करने के ल तो भाई वैसे तो sound sense भी मैं इसी वीडियो में आप लोगों को बताने वाला था पर यह वीडियो बहुत जादा लंबी हो जाएगी और sound sense के उपर मैंने already एक वीडियो बनाई हुई है तो भाई अगर आपको अपना sound sense भी improve करना है तो भाई आप वह वाली वीडियो देख करते हैं क्योंकि वहां से आपको बहुत easily angle मिल जाता है बंदों पर यह फिर बहुत ही जादा advantage हो जाती है तो भाई आप जितना साधा game खेलते हो जितना साधा experience gain करते हो भाई आपको ऐसी जगाओं के बारे में पता चलता जाता है आप लोग बार बार मरोगे आपको पता च देख सकते हो उससे भी तुम्हें बहुत जादा experience मिलेगा और अगर आप लोग को इस वीडियो से कुछ सीखने का मिला होना तो चैनल को भी subscribe जरूर से कर देना और हां भाई मुझा आज गेम में मेरे एक fan मिला था और वो बोल ला था कि भाई मेरे सारी वीडियो देखता है पर भाई उसने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो भाई मुझे comment section में जरूर बताना कि तुम ने चैनल सब्सक्राइब किया या फिर तुम भी उस मतने की तरह बिना सब्सक्राइब करें वीडियो देखरे हो तो भाई आज की वीडियो के लिए पस इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई